असलाम लेकूम मेरा नाम उसामा हफीज है तो आज हमारा पहला लेक्चर है सबसे पहले जो है मैं आपको प्रीवियस वह थ्वड़ा सा व्यू दुबारा बता दूँ कि जो है लास्ट टाइम हमने क्या डिसकस किया था लास्ट टाइम जो हमने डिसकेशन की थी वह यहां पर एक लेक्चर है सकोदी है उसकी बेसिक्स मैंने बताई थी थी कि एमाजोन विरिटुल असिस्टेंट होता को ने यह तरहां किस तरह सकता है कि यह उसका क्या होता है और वह अर्णिंग किस तरह से कर सकता है ठीक है मैं शौट वर्ड्स में दुबारा पताना चाहूंगा कि Amazon Virtual Assistant एक अगर आपको तो आपने एक जो है अगर आपको आपने एक जो है अगर आपका जो है रिकॉर्ड उसने संभाल के रखा हूँ और वो सबको डील भी कर रहे हैं कि सुपर गिए ऑनधियो कर रहा है सब की तो एजा विर्ट्वल असिस्टेंट आपके ऊपके विश्निस को संपालता है ठीक है जैसे आप निवस्टी में देख लें एक assistant professor होता है वहाँ पर जिससे 3-4 professor जो है वो उनसे senior होता है as a virtual assistant भी तक्रीबन services सेम ही है ठीक है अब Amazon virtual assistant के चार part है basic पहला है product hunting का product हंट किस तरह से करते हो आप IMAZON के ओपर कोई भी product जो है वो मैंने list करना है उसको मैंने sell out करना है ठीक है तो मैं सबसे पहले उसका scope देखूँगा product का product hunting में क्या आता है वो मैं आप भी आपको बदाता हूँ ऐसा topic है या आप इसको ऐसे consider कर लें कि बजार में आपने ना कोई नए नई दुकान open की है ठीक है यह तो चाहे मिठाई की दुकान है उचाहे क्रॉकरी या पर्तनों से रिलेटिड कोई शोप है चाहे गार्मीट से रिलेटिड है या जिस बनें कारोबार करना है वह सबसे पहले अपनी प्रोड़क्त की जांच-परताल करेगा कि उसको अच्छी प्रोड़क्त मिल जाए और उसक कब भी सीजनल प्रोड़क्त नहीं देखनी ओर कि Amazon के ओपर आप नहीं हमेशा वही वाली प्रोड़क्त देखनी हैं जो के पूरा साल चले ठीक है सीजनल प्रोड़क्त Amazon के ओपर सिरस तीन महिने मैक्सीमम तीन महिने चलती है बाकि सारा का सारा प्रॉफिट आपको जो है तीन महीं नहीं होता उसके बाद आप लॉस में जाती हो ठीक है मैंने Amazon के उपर seasonal products के उपर काम किया है यहां पे Christmas में ठीक है तो हमने उसी हिसाब से ही inventory मगवाई उसी हिसाब से हमने उसको sell out किया लेकिन फिर भी हमारी कुछ inventory बच गई ठीक है अब वो पूरा साल पड़ी रहेगी जब साल हमारा दुबारा से Christmas आएगा तो हम दुबारा उसको launch करेंगे ठीक है क्योंकि हमने तो उसको sell out करना otherwise हम लॉस में जाएंगे ठीक है प्रोड़क्ट हंट जब आप करते हो आप सबसे पहले criteria देखते हो कि जिस market में आप काम करने जा रहे हो UK में करने जा रहे हो USA में करने जा रहे हो आपको बिना advertising कि उसके उपर sale आती है महीन है कि आपके ज्यादा से ज्यादा और कम से कम तीस यूनट लाजमी sell out होते हैं चाहे वो बुरी से बुरी प्रोड़क्ट है या अच्छी से अच्छी प्रोड़क्ट है ठीक है क्योंकि सबसे बड़ी market है वहां पे थक्रीबन कोई अंडरड में से 85% Amazon से ही चीज़ें purchase करते हैं उसके बाद दुसरे नामबर पर यूके यूके मार्किट में आप कम से कम पैसों वाली product launch कर सकते हो ठीक है और उसके उपर आपको profit जो है वो 2 pound या 3 pound को होता है अगर product आपकी 12 pound की आपको उसके उपर 3 pound ज्यादा से ज्यादा उ होगा ठीक है अगर कम से कम हो तो 1.5, 1.2 pound इतना profit margin होता है ठीक है 12 pound की product के उपर ये सारी बातें आप जो है read out करने इनको आपने याद रखने आप notes बना लें तो ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है और मैंने आज आपको एक book जो है वो भी provide की थी तो जैसे ही lecture end होगा आपने book को read करने ठीक है और उसके बाद मैं आपको task देता रहूंगा daily basis पे आपने उनको लाजमी perform करने है जो भी answer questions होंगे हम lecture के end में उनको discuss करेंगे अच्छा as a virtual assistant आप जो है सबसे पहले scope देखते हो अब मैं आपको बता हूँ UK market में अगर मैं launch करने जा रहा हूं कोई भी product ठीक है तो मैं अपने client को बताऊंगा कि भाई ये criteria है UK market का criteria किस ने provide किया है आप उसको बोलोगे कि ये हमारी company है extreme commerce या आप enablers का मैं खुद उनको follow करता एक्स्ट्रीम commerce भाई सनी अली है उनका जो criteria है उसी को follow करते हूए हम कोई भी product है वो launch करते हैं ठीक है क्यों हम उनको follow करते हैं उन्होंने लाख़ों प्रोड़क्स Amazon के उपर launch की है उनका जो criteria है वो बिलकुल exact होता है ठीक है उसी के through ही हम product launch करते हैं उसी के through ही हमें सब जो है A to Z देखना पड़ता है अच्छा वो criteria आपको fingertips पे आना चाहिए ठीक है कि आपका product कैसा होना चाहिए ठीक है breakable product ना हो seasonal ना हो ठीक है उसकी price क्या है उसकी shape कैसी है variations कितनी है उसमें ठीक है अब मैं आपको jumper की example दूँ ठीक है आपने कोई नई दुकान बनाई है बजा करोगे आप उसकी quality check करोगे आप उसमें हागा जो है किस company का यूज हुआ हुआ है उसको भी आप किसी अच्छे जो है यानि कि जो अच्छा वाइवर है उस बंदे से आप जाके कोई ना कोई आइडिया लोगे कि भाई मैं 500 पीसीज फाने लगा हूं इसके लहोर से कराची स तो मुझे बताओ इसकी quality कैसी है उसके उपर अगर प्रिंट है तो वह उसकी quality कैसी है एटो जी आप सारा चेक करोगे उसके बाद पिर आप उसका scope देखोगे scope देखने के बाद आप उसको फिर launch करोगे ठीक है इसी तरह से Amazon के उपर भी जब आप product जो है लॉंच करते हो आपको अच्छा खासा पैसा भी देती है ठीक है अगर आप criteria को follow नहीं करते तो फिर product की कोई guarantee नहीं है कि वह आपको profit देगा या नहीं देगा या आप loss में जाओगे या आप profit में जाओगे ठीक है बात सारी यह इन दो चीजों के परिम्यानी घुमती है ठीक है आपने अच के market में जो है dog towel यह मैंने last time जो है Q4 से पहले मैंने launch किया था ठीक है अच्छा मैं जो भी successful products में launch कर चुका हूँ उन में से एक products है वो मैं लास्मी अपने students को बढ़ा रहता हूँ ताकि उनको motivation मिले और product hunting जो पहला step पैना इसमें आपने कभी भी give up नहीं करना जितनी आप practice क करोगे उतना ही आप आगे जाओगे ठीक है product hunting में आपको criteria को follow करते हुए product बहुत मुश्किल मिलती है लेकिन जब आप searching करते रहते हो एक week जब आप daily work perform करते हो ना कि भाई मैंने आज product ढूंड़नी है और मैंने चेक करवानी है अपने mentor को चेक करवाने के बाद फिर मैं जोथी के तरफ ठीक है फिर इस तरह से आप दस अच्छी product हंट कर लेते हो ना फिर आपको idea हो जाते है फिर आप दिन में चार-चार product भी easily hunt कर लेते हो और product hunting के बाद जब अच्छी product आप दोन लेते हो तो आप जब किसी भी group में लगाते हो ना उसको जो बंदा expert होता है वो आपके product के उपर आके आपको कहेगा I am interested आपको inbox में बुलाएगा आपके साथ डेल करेगा वो आपसे कहेगा कितने की आप जो है मुझे sale out करोगे ठीक है वो आपकी मर्जी आप उसे 100 dollar की दे दो 200 dollars की दे दो ठीक है यह demand होती है product की ठीक है अगर उसमे profit margin है 30% तो आप उसको 1500 dollar की दे दो अगर उसमे profit margin है कोई 50% का फिर आप उसे 1000 dollar की दे दो ठीक है अब मैं अगर आपको बताओं तो मैंने सितंबर में एक product जो है वो sale की थी face mask ठीक है face mask मैंने किस company का कौन सी variation का मैंने sale किया था 1000 dollar का मैंने अपने एक client को यह जो है उसको मैंने sale out किया था और 1000 dollar क्या उसने तक्रीबन Q4 में December में उसकी जो sale थी वो कोई 38,000 की उसकी sale थी ठीक है तब आप देख लें पुरी दुनिया में lockdown था और उसी दोरान जो है हर दूसरा बंदा जो है Amazon से face mask बाइक कर रहा था उसके उपर average reviews से ना कोई 8 से 9 थे जो required थे ठीक है average reviews जितने average reviews आपकी product के उपर कम होंगे उतना आपका product जो है market में ज्यादा उपर जाएगा ठीक है यह बात आप note कर लें अभी हम चलते हैं उसकी तरफ कराइट एरिया की तरफ ठीक है कि as a virtual assistant आपको product hunting जो पहली अच्छा प्रोड़क्ट जो अच्छा प्रोफिट देगी वही वाली product अच्छी होती है ठीक है अच्छा उसके बाद अच्छा product hunting के लिए हमें tools की जरूरत होती है ठीक है आप अपने mind पर रख लें tools कौन-कौन से हैं एक है jungle scout ठीक है पुरी दुनिया इसको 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 इस नहीं मर्चेंट वर्ड कि इसनी डिमांड है क्योंकि सारी आपकी जितनी भी requirements है ना वह यह वाला टूल जो है ना helium 10 यह सारी requirements आपकी पूरी कर जाता है ठीक है यह जो दो tools हैं यह आपको sharing basis पे भी मिलेंगे ठीक है यह मैं आपको बता दूंगा कौन सा बंदा जो है आपको sharing basis पे अच्छे टूल दे सकता है आप किसी भी Facebook में काफी सारे लोग सेल आउट कर रहे होते हैं कि मैं टूल परवाइडर हूं इस तरह से काफी fake भी होते हैं ठीक है तो आप किसी भी किसी भी बंदे की बातों में आकि उससे tools नबाय कर लेना ठीक है यह मैं आपको recommend करूंग कि कौन सा बंदा अच्छे टूल दे रहा है मैं खुद भी इसको sell out नहीं करता हूं ठीक है अच्छा आपको यह कोई 3500 की range के दरम्यान यह tools आपको मिल जाएंगे और एक महीना इसका duration होता है यह एक महीने के लिए आप जितनी मर्जी research करो अगर आप पुछ जाके buy करते हो 26 टॉलर में आपको एलेम 10 भी मिल जाता है वाइरल लॉंस भी मिल जाता है और जंगल स्काउट भी मिल जाता है तीनों जो टूल्स आपको मिल जाते हैं और आप अच्छी खासी research कर सकते हो दिन रात ठीक है अच्छा यह तीन टूल्स हैं यह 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 मार्किट के लिए है इस को अफिल आप skip करें इसकी की भी मैं आपको बात में बताओंगा अच्छा अब आपने क्या करना टूल्स का आपको लग जिया पता उसके बाद यह बात ही हम जो है बात मैं डिसक्स करते हिए जो यह भी कि आहां पर लिक्त हुए है है उसी को फालो करते हुए आप प्रॉड करते हो फिर आप उसको Amazon पे लिस्ट कर देते हैं उसके बाद फिर आपके पास और जाना शुरू हो जाती है और आपकी सेल आना शुरू हो जाती है प्रोडक्ट अच्छा है आपके क्लाइंट को पसंद आया उसको प्रॉफिट मिल रहा है तो वह आपकी सेलरी भी और प्रोडक्ट ऑर्ड़्वर्वर्वां था खतब हैं तो आपको जो है लुक्ते को प्रेक्ट्ट सफॉर्वाज सरस्ऑठाइं अगले दो मुद्च्र आपको जो के वह दो किस्ते हैं वह टृक्ट कर मश्टेस करनी और लेक्ट्टर के साथ-साथ-सद rifrier जो है वह प्रफर्म करना होगा ठीक है पहले जो यहां पर नजर आ रहे हैं कि रिभीउस और यह प्रोडक्ट मैंने के बाद मुझे बड़क्ट अच्छा लगा मैंने जाके एमाजोन के उपर review दे दिया है कि this is good product ठीक है अब मैं आपको यहां पर review निखाता हूँ किस तरह से आपको नजर आएंगे अब यह पिलो कवर्स हैं मैं इसके लिस्ट के उपर जाता हूँ ठीक है यह आपको यह rating नजर आ रही है यह है इसके रिव्यूज इसके पास 2084 इसके रिव्यूज है इसके उपर मैं कलिक करता हूँ तो यहां पर आ जाता हूँ मैं यह ठीक है अब यह फाइव स्टार रेटिंग है आप यह बंदा जो है तारीफ कर रहे है प्रोड़क्ट की क यह होते हैं रिव्यूज ठीक है अच्छा किसी भी प्रोड़क्ट को लांच करने से पहले आपने उसके रिव्यूज पढ़ने भी हैं और चेक भी करने हैं ठीक है कैसे चेक करने हैं वो भी मैं आपको पताता हूँ आपने ज्यादा तर सो रिव्यूज आपने जो है वो कभी भी फैल हो सकती है Amazon पे 50% लोगों का पैसा डूप जाता है 50% लोगों का पैसा बनता है और जो लोग पैसा बहते है Amazon के उपर उनको पैसा मिलता भी वैसे है इक बात मैं आपको बता दौता दौँ वो वाला क्लाइट जिसकी जेव में 8000 डॉलर हैं, 10000 डॉलर है, आपने उसके साथ काम नहीं करना आपने ऐसे क्लाइन के साथ काम करना है, जिसकी जएब में 30,000 डॉलर हो, मिनिमंग, ताकि वो 2-3 प्रोड़क्त लाउंच कर सके ठीक है अच्छा और जब भी आप उससे बात करो आप उससे कहो कि भाई 10,000 डॉलर में आपकी प्रोड़क्ट लॉंच हो तो जाएगी लेकिन आपकी एडवर्टाइजमेंट जो है ठीक है है हमने रिवेव्ह लेने होते हैं अपनी प्रोड़क्ट पर्ने में ले लो को यह पाई तो मैंने उसके ओपर कुछ ओडर लिये और नेने के बाद मैंने बंदों की मिंटें कि येलो ये प्रोड़क्ट तुमने ले लिए आप इसके विविव दे दो पैसे मैं तुम्हें वापिस कर देता हूं फिक है मैंने पैपाल से उनको पैसे दे दिए वापिस उन्होंने अच्छा तो इस तरह से जो है आप लोगों से अगर आपकी रिमेंटरी है पांसो की तो आपको अपनी प्रोड़क्ट के उपर एट लिस्ट सो रिव्यूज चाहिए ठीक है इस तरह के अच्छा रिव्यूज की आपको समझ आगी होगी मैं क्राइटेरिया की तरह वापिस चाहता हूं टॉप 10 सेलर के जो रिव्यूज है ना मोर देन 500 लेस दन 500 होने चाहिए ठीक है अच्छा तॉप 10 अच्छा मैं आपको यहां पे जो है लाइव वो भी करके दिखाता हूं परफॉर्म अच्छा यह यहां पर मैं कोई और नाम लिख देता हूं मैं यहां पर लिख देता हूं मुबाइल कवर्ड मैंने यहां पर लिखा नहीं यह वाली नहीं नहीं बहुत अधर वरियस है अच्छा यह मेंठेज के ओपर आपने न आकर गिंज अच्छा अब टूल को रन कैसे करना आपने है रहे सबसे पहले मने आपको दो दूल की नाम खाता एक पता हाया जंगल स्कौउट दूसरा पता राख्लियमском न में हैं ऐतक लिखनी चैडल्स काउट ऐ एखे कि अधि यहां पर यहां पर आपको एड करों कि अपने ही आपने एक्सेंशन की इसे ही आपने एक्सेंशन इसको भी आपने एड कर लेना है दोनों के लिए आपने अलग अलग ब्राउजर रखना है हिलियम 10 के लिए और जंगल स्काउट के लिए अलग अलग आपने इसका ब्राउजर रखना है आप ब्राउजर एड कैसे करना है यह पिक्चर आपको नदर आ रही होगी इसके आपने सबसे पहले जो काम करना है आपने अपनी मार्किट देख लेनी है अब amazon.co.uk यह है यूके के लिए और amazon.com है उसके लिए USA के लिए ठीक है अब मैंने amazon.com यहां पर आया हूँ और यहां पर आपने अड्रेस जिस कंट्री में आप काम कर रहे हो ना उस कंट्री में जो सब्सक्राइब आपने उसका जो पॉस्ट्राल कोड है वो कॉपी करकी यहां पर लिए जो जो कंट्री है ना उसका कोई भी सिटी आप यहां पर डाल दो ठीक है तो वह उसी कंट्री की चीज़ें आपको दिखाएगा इस तरह से नहीं के डिलीवर्ट को पाकिस्तान इस तरह स अच्छा हम काम करने जा रहे हैं युएसे मार्किट में तो एमाज़न डाट कॉम ठीक है यह सबसे पहले आपने यह क्याल करना है अच्छा मैंने फ्राइंक पान किया था लेक्ट अच्छा यह में पेज है में पेज के ओपर ही आपके टूल काम करेंगे कि यहीं पर आपने रिसर्च करने है यह जंगल स्काउट इसके उपर मैं क्लिक करूंगा तो यह जो डेटा है मुझे फैच करके यहां पर बता देगा आई थिंग मेरे जो टूल्स हैं वो कोई और भी यूज़ कर रहे हैं तो मैं आपको जो है दूसरी मिटिंग में यह समझा दूंगा उससे पहले हम क्राइट एरिया जो है उसको रीड कर लेते हैं अच्छा यहां पर रिव्यूज जो है ना आपको यहां पर भी नजर आ रहे होंगे यह दो हजार च्छे सो बीस आठ हजार एक सो चपन ठीक है साथ हजार नो सो टाइस इस तरह से आपके रिव्यूज नहीं होने चाहिए आप यहां से देख लगे इसको चिसो पैची से हैं इसके एक सो च्यासिष्ट है और इसके पांच अजार से उपर होना चाहिए पांच थांच से कम नहीं होना चाहिए युसे मार्कीट के लिए बचलब के कोई भी आपने प्रोड़क्ट आके उसका कीवर्ड आपने टाइप किया फ्राहिंग पान है फिलो कवर्स है टॉब टॉबल है इसका सर्च वाली में यह 5000 से उपर होना चाहिए यह कैसे पता चलेगा हिलियम 10 में आपको बज़ चलेगा एक बार आप क्राइटेरिय से 40 डॉलर के तर्म्यान होनी चाहिए 15 डॉलर से कम का जो है वो प्रोड़क्ट नहीं होना चाहिए उसके उपर प्रोफिट की कोई गरेंटी नहीं होती अगर आप क्राइटेरिये से हटके काम करते हैं तो ठीक है काफी क्लाइट्स कहते हैं कि हमें 10 डॉलर की साथ कभी भी आप एक लिमिट से ज्यादा उससे बात नहीं करो बस अपने काम से आपने काम रखा और ज्यादा आपने उससे बात नहीं करनी कि I can do everything I can do for you ये इस तरह से आपने कोई भी आवर कमिट्मेंट नहीं करनी है आपने उसके साथ ठीक है खास और पे गोरे इसलंण से क्या होगा कि जब चार-फार महीने ने आपने उसके साथ काम कर तोप टेन सेल सेलर जो है ना उनका रेविनियू दस हजार डॉलर से ज्यादा होना चाहिए मतलब कि जैसे मैंने अभी आपको करके दिखाया अब यह जो है ना यह सारी चीजें यह हमें टूल्स बताएंगे ठीक है तूल्स किस तरह से बताएंगे उसमें हर चीज बता रहे हो होना चाहिए यूनिट्स पर मंथ हर एक सेलर जो है उसके उसके जितने भी यूनिट है 500 से अबब उनकी सेलिक होनी चाहिए ठीक है अगर एक दो आ जाते हैं जिनकी सेलिंग 500 से काम है तो चलता है कोई मसला नहीं अगर 45 है तो आपकी गिर रही है वहां पे 500 से कम वाले दो दो ठीक है इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए टॉप नंबर वन पे अगर आपको एमाजोन एजा सेलर नजर आ रहा है तो आप वह प्रोड़क्ट छोड़ दें क्योंकि उसके ओपर जितना भी रेविन्यू है वह एमाजोन खुदी जनरेट कर रहा होगा कोई भी दूसरा अगर मैं आपको दिखाओं यहां पर तो यहां पर उसमें ने आपको बुक सेंड की है उसमें मैं नेक्स मीटिंग में आपको दिखाता हूं पैले हम यह कवर कर लें अगर तीसरे चोचे नंबर पर आता है तो दो बार होना चाहिए तो पार डॉमिनेंट हो जाए तो ठीक ह अगर तीन बार आ रहा है तो आप उसको प्रोड़क्त को छोड़ सकते हैं काफी लोग कहते हैं कि Amazon डॉमिनेंट नहीं होना चाहिए लेकिन काफी सारी प्रोड़क्स के ओपर एज़ा डॉमिनेंट आपको नज़र आ रहा होता है लेकिन एक शक्त पर वह प्रोड़क्त अच ला सकते हो अगर टॉप फाइव में कहीं पर आ रहा है दो बार तो उस प्रोड़क्त को आप छोड़ सकते हो ठीक है अगर आपने उसको रखना है तो आप उसका रेविन्यू देखो कि वह ज्यादा कंपिटिशन में तो नहीं आ रहा है रेविन्यू की हिसाप से ठीक है रि अपनी कोशिश करूँगा आपको समझ आए ठीक है अपनी बेस्ट वे में आपको समझाने की मैं कर रहा हूं अच्छा उसके बाद जो है नो ब्रेंड डॉमिनेशन मतलब कि अब मैंने आपके सामने दो तीन ब्रेंड के नाम लोगा नाइक की है एटिडास है हर्याली ब्रे है तो आप उसको ब्रेंड हो कोई भी नाम वह दो बार नहीं आना चाहिए ब्रेंड का इसको आप छोड़ दो ठीक है नो ट्रेंडी मतलब के आपका प्रोडक्ट है वह इतना जरा थ्रेंडी भी नहों कि उसका तो competition है वो मार्केट में हाई हो competition लो हो ठीक है और डिमांड उसकी हाई हो जैसे के face mask का मैंने आपके सामने नाम लिया ठीक है एक face mask जो है तक्रीबन Q4 में जब पुरी दुनिया में लोक डाउन था तब उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी ठीक है competition भी उसका बहुत ज़्य के उपर कैसे पैसा खर्च होता है अब बजार में 10 दुकाने हैं थोड़े वक्षे की उपर और हर बंदे ने सेम चीज रखी हुई है लेकिन थोड़ा बहुत quality का फरक है और हर बंदे ने advertisement जो है अच्छे वाली की हुई है अब वहां पर आप कुछ सोचो कि वहां पर competition हाई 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 होगा फिक है तो जब सब्सक्रीन हाइं आपको पर सश्चाब क्रीसमस के उपर काम करना चाहा हूं । कि दूइंती तो मुझे बताओ कितनी इंवेंटरी चाहिए थीक है तो आप उसको मना करदो के पर कृस्मिस की ऊपर काम ना करो एक बार सबस्क्राइब करो तुम्हारे कहने पर तुम्हारे साथ बर्प करने को थ्यार हूँ लेकिन तुम्हें उसकी गिरंटी नहीं जे सकता कि तो आप सितंबर में अपनी लिस्ट को रेडी कर लें, ठीक है, चार सो पीसिस होंगे, पांसो पीसिस होंगे, इंशाला लासली सेल आउट हो जाएंगे, अगर आप टाइम से पहले त्यार रहते हो, ठीक है, अच्छा, सिपी आरेट गीववेज, ठीक है, इसका क्या मतलब है, जो गीववे होते हैं, मतलब के, यह आपको नज़र आ रहा होगा, सिपी आर गीववेज मस्क भी लेस तन 300, मतलब के, एक वीक में या एक महीने में, कापके सरे लोग जो हैं, इसको एक महीने में कंसिडर करते हैं, कि मतलब कि अगर मैंने, अब डॉक टावल, उसको मैंने लांच किया, यूके मार्किट में, उसके गीववेज से 180, मतलब कि मुझे वो प्रोडक्ट को लांच करने के लिए, एक वीक में और एक महीने में, 180 से 200 गीववेज देने हैं, उसके उपर, गीववेज को आप रिव्यूज कंसिडर करें, आपर, ठीक है, मुझे अपनी प् परस्ट पेज ओफ एमाजोन पे लाने के लिए, मुझे अपनी प्रोडक्ट के उपर, ठाइसो रिव्यूज मस्ट हैं, लेकि आओं, उसके बाद, मुझे प्रोफिट जेनरेट होगा, ठीक है, उसके इलावा, नहीं होगा, अब काफिसारी प्रोडक्स आपको नज़र आइ वो चार सो, पांच सो, छे सो इस तरह से नजर आएंगे, ठीक है, आपकी वो प्रोडक्ट रिजेक्ट कर देते हैं, कौन, इनेबलर्स वाले, एक्स्ट्रीम कॉमर्स वाले, क्यों रिजेक्ट करते हैं, क्योंकि क्राइटेरिया के मताबिक नहीं होती, मेरे पास ऐसे करेगा, जो प्रोडक्ट उनकी क्राइटेरियों को फालो करेगी, उसके उपर वो अप्रूप की स्टेंप लगा रहते हैं, कि अब यह अप्रूप्ड है, आप इसको सेल कर सकते हैं, चाहिए आप दो सो डालर की करो, पांसो डालर की करो, यह आपका सर्थ है, कि आप किस बं को आप जो है मुतमाइन कर सको कि भाई यह देखो यह क्राइट एरिया है आओ मेरे साथ लाइव एमाजोन के उपर मैं आपको हंटिंग करके इसके स्टैड दिखाता हूं ठीक है अब प्रोडक्ट सेल करने का क्या तरीका है यही तरीका कार आप एक प्रॉपर रिपोर्ड बन कर लिए था मेरे जो लिस्ट रेडी होई थी यह कम नमंबर को जाकर रेडी होई थी मैंने चार सो पीसी इसके जो है वो चाइना से लिये थी मेरे कितने सेल आउट हुए दो सो असी ठीक है बाकी मेरी इन्मेंटरी वैसी की वैसी पढ़िए लेकिन मुझे प्रॉफिट प्रॉफिट है अपने उसको रिपोर्ट पहेज़ता हूं आप भी उसे कहो कि मेरे साथ लाइव आओ मैं तुम्हें सारी एटू जी टूल्स के साथ हंटिंग कैसे करते हैं बताता हूं पांच मिनट भी ने लगने आपने उसको लाइव अंटिंग करके दिखानी है यह इसक सब्सक्राइब आपको मिटिंग में वहां पर प्रेंड नहीं आना चाहिए प्रोड़क्ट आपका ट्रेंडी जो है नजादा भी नहीं हो और इतना कम भी नहीं हो अच्छा की वर्ड जो है आपका गूगल ट्रेंड यह कैसे देखते हैं यह भी मैं आपको बताऊंगा ठीक प्रोड़क्ट हंटिंग के ओपर त्यार की हुए है अपनी अच्छा आपका जो प्रोड़क्ट है उसका जो बेस्ट सेलिंग रेंख है बीसर क्या होता है वह तक्रीबन कोई 20,000 से कम होना चाहिए USA मार्किट के लिए एवरिज आपको बीसर नजर आएगा जब भी आप जानगल स्काउट में आपको बीसर नजर आएगा आपका आपने टॉप टैन सेलर कप बीसर चेक कर लेना कैसे चेक करना आप आओगे यहां पर अमाजॉन पर आप यह बैस्ट सेलर है इसके मैं में परफाइल के ओपर आया हूँ तो यहां पर मुझे इसका बीसर नजर आए प्रोड़क्ट की जो इंफॉर्मिशन है यह ठीक है अब इसका जो बेस्ट सेलिंग रहे है वो सीट टॉप इन अच्छा यहां पे काफी प्रोड़क्ट करना लिखा होता है चार हजार पाँच जार दस हजार इस तरह से लिखा होता है तो आपने क्या करना है यहां से आपने रीड आउट कर लेते हैं कर लेना है यह मैं आपको यह मेरे खाल आमाजोन का जो अल्गोरिदम है ना उसमें कुछ चेंजिंग होई है इसलिए यहां पे नजर नहीं आ रहा है तुक है अच्छा यह जो रेंक है यह आपका जो है तो क्रीबन कोई चार हजार पांच जार इस तरह से आपको यहां पे नजर आता है यह बीस हजार से कम होना जिए टॉप टैन जितने भी आपको नजर आएंगे सेलर्स पून का ठीक है अच्छा यह मैं अभी आपको टूल रन करके दिखाता हूं तो आपको महां पे जारा ब झाल झाल प्रैण तो आपको यहां पे बीस को एृप Um जास वह मने, करते हैं, यह जब हैं, और द्म shines है गांज वार पले बीक सेमझ भी traffic, आप Pर मैं, झाल दॉब आप मूल खनल बिएकिता।